सत्यपाल मलिक राजपाल भी हैं समयधानिक पद पर बैठे हुए हैं और भाजपाद द्वारा उनको राजपाल बनाया गया वो कहते हैं पूरे देश में हर काम कराने के लिए कमीशन है सुनिए सारे देश में कमीशन पांच चार परसेंट मंगा जाता है कश्मीर में पंधरे परसेंट मंगा जाता है उस स्टेट में दहशत हो गई और मेरे रहते कोई करप्शन का बड़ा काम नहीं हुआ आते आते मैंने वहाँ एक आप देखते होंगे आज कल प्रेस में और टीवी में उसको रोश्णी एक्ट कहते थे, फारुक अब्दुल्ला वो एक्ट लाये थे, कि ये सरकारी जमीने हैं, इनको हम ठीक ठाक दाम पे दे देंगे, और इससे जो रुपया मिलेगा, उससे बिजली की हालत सुधारेंगे, बिजली की हालत तो सुधरी नहीं, कई एकड का प्लॉट फारुक अब्दुल्ला को मिल गया, उनके बेटे को मिल गया, महबूबा को मिल गया, मुझे लोगों ने जब शिकायत की, मैंने पता कराया, तो नों का जी बिल्कुल ऐसे ही है, मैंने वो सारा कैंसिल कर दिया, और उसकी जाँच बिठा दी, अब वो महाँ जाँच भी सरकारी संस्थाएं करती है, वो भी डरते हैं कि कल कोई आ जाएंगे,